नत्राजन मंदिर चिदंबरं तमिल्लाडू तुमको प्रणामम माहकालंगे शक्ति मानम देवादी देव भगवान शिव को सर्वोच देवता के रूप में पूझने वाले उपासकों के लिए तमिल्लाडू में चिदंबरं स्थित नत्राजन मंदिर आस्था के प्रमुक केंद्रों में से एक है माननिता है कि कैलाश पती शिव ने इस पवित्र स्थान को अपनी शक्तियों द्वारा उपकृत किया है जिनका स्रिजन भी उन्होंने यहीं किया है संकट पड़ी जो भक्तों पे तुम तीन लोग को दिये हिलाए संकट पड़ी जो भक्तों पे तुम तीन लोग को दिये हिलाए पूजा जप तप दास तुम्हारे ओम नमो नम नम शिवाए पुरानों के मताबिक भगवान शेव यहां प्रणव मंत्र ओम की आकार में विराजमान है यही वज़ा है कि अराधक इसे बड़ा शुब मानते हैं नमा शिवाय, ओम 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 नमा शिवाय, वर्वारुकमिवबंधनात मृत्योर्ण मुक्षिय वाम्रितात चिदम बरम भगवान शिव के पाँच खेतरों में से एक है इसे शिव का आकाश ख्षेत्र भी कहा जाता है। अगनी और आकाश से मानों शरीर का निल्मान हुआ है। दटराज मंदिर को अगनी मूल के नाम से भी जाना जाता है। कई उपासक मानते हैं कि भोले नाद यहां ज्योती रूप में प्रकट हुए थे। मंदिर के केंद्र और अम्बलम के सामने भगवान शिव पारवती जी के साथ स्थापित है। मंदिर की सन्रशना अपने आप में आकरशक और विशिष्ट है। चार सुन्दर और विशाल गुम्बदों ने संपूर्ण मंदिर को भव्यस और उप्रदान किया है। मंदिर की आंद्रिक सा सज्जा, सुन्दर शिल्पकारी और इसका व्यापक शेत्रफल इस मंदिर को अनन्य रूप देते हैं। ऐसा माना जाता है कि मनोश्यों का एक पूर्ण वर्ष, देवदाओं के मात्र एक दिन के बराबर होता है। यही कारण है कि जिस प्रकार मंदिर के पवित्र गर्वग्रह में दिन में 6 बार पूजा की जाती है। उसी प्रकार प्रमुक देवता, भगवान नतराजन के लिए वर्ष में 6 बार अभिशेक का आयोजन किया जाता है। इने मर्ग जै, तिरु वाधी राई, दिसंबर से जनवरी, पहली पूजा के प्रतीक के रूप में, मासी माह, फरवरी से मार्च, नए चंद्रमा के 14 दिन, चतुर दशी, दूसरी पूजा के प्रतीक के रूप में, चित्तेरे, तिरु वोनम, अप्रेल से मई, तीसरी पूजा या उची कालम के प्रतीक के रूप में, आडि मा उठीराम, जून से जुलाई, जिसे आणी थिरु मंज नाम भी कहते हैं, ये संध्या की या चौधी पूजा का प्रतीक है, अवनी की चतुर दशी, अगस्त से सितंबर, पाचवी पूजा के प्रतीक के रूप में, और पुरा दासी महा की चतुर दशी, अक्टूबर से नवंबर, अर्थ जामा या छटवी पूजा का प्रतीक है, शिव के नटराज स्वरूप को दृत्तिका स्वामी कहा जाता है, इस कारण भरत नाट्यम के कलाकारों के मन में भी इस मंदिर का खास धान है, मंदिर की बनावट इस तरह है, कि इसके हर पत्थर और खंबे पर भरत नाट्यम की नृत्त की मुद्राएं अंकित हैं, मंदिर की देखरेक और पूजा बाठ यहां पारम परिक पुजारी करते हैं, हाला कि मंदिर का सारा प्रबंधन त्रधालूओं द्वारा चड़ावे और दान की रूप में दिये गए धन से होता है, यह मंदिर शिव क्षेत्रम के रूप में ही प्रसिद्ध है, यहां भगवान गोविन राज की प्रतिमाई स्थापित है, जो शिव के बिलकुल निकट स्थापित है, मन्दिर में एक बहुत ही खूपसूरत तालाब और नित्य परिसर भी है, यहां हर साल नित्य महुत्सव का आयोजन किया जाता है, जिसमें देश भर से आयक अलाकार हिस्सा लेते हैं, तमिल नाडू के मद्धि पूर्व क्षेत्र में बसा यह छोटा सा स्थान अपने नत्राज मंदिर के कारण दुनिया भर में प्रसिद्ध है, न केवल यहां का मंदिर शिव के सबसे बड़े मंदिरों में से एक है, बलकि यह देश का एक मात्र ऐसा मंदिर है, जहां भरत नाट्यम जैसे शास्त्री निर्त्य की मूल मुद्राएं पत्थरों में गड़ी हुई हैं, और सबसे बड़ी खुबी है, यहां की आर्थी तथा उस वातावरन से उत्पन अलोकिक अनुभूती। संध्या कालीन आर्थी की बेला में मंत्र का गुंजन, शंक और विशालकाए घंटों के निनाद वा आर्थी की दीप शिखाएं मन प्रणों में जो एक बार रच बस जाती हैं, तो बस आत्मा धन्य हो जाती हैं। ऐसा वातावरन और ऐसा अनुभव शायद ही अन्यत्र सुलब हो। चिदम बरम के नटराज मंदिर की एक और खास बात ये है, कि यहां के मूल मंदिर में अराध्य देव की कोई प्रतिमा नहीं है, वो निराकार है, साकार नहीं। रेल मार्ट से जाएं, तो चिदम बरम चेन नहीं तन्जाबुर मार्ट पर चेन नहीं से दो सो पैंतानिस के निकर देए। रेल्वे स्टेशन भी चिदम बरम नाम से ही है। सडक मार्ट से चिदम बरम किसी भी वाहन से चेन नहीं से चार से पाँच घंटों में पहुँचा जा सकता है। हवाई सेवा से चिदम बरम जाने के लिए चेन नहीं नहीं की प्यारपोट है। यहां से बस या ट्रेन के जरीए चिदंबरम पहुँचा जा सकता है। मंदिर का भवन शहर के मध्य में इस्थित है और 40 एकड यानी 1,60,000 वर्ग मीटर के क्षित्र में फैला हुआ है। चिदंबरम का उल्लेक कई प्राचीन कृतियों में मिलता है। ऐसा माना जाता है कि ये मंदिर ब्रह्मान के कमल रूपी मंदिक्षेत्र में अवस्थित है। विराट रिदया, पद्मिस्थलम वो इस्थान जहाँ पर भगवान शेव ने अपने शाश्वत आनंद, निरत्य, अर्थाद, आनंदक तांडव का प्रदर्शन किया था। यहाँ भगवान शेव अपनी निरत्य मुद्रा में विराजते हैं। इसलिए भगवान भी सभा नायकर के नाम से जाने जाते हैं, जिसका अर्थ होता है मंच के देवता। स्वर्ण छत्र युक्त मंच, चिदम्बरम मंदिर का पवित्र गर्व गह हैं। और यहाँ तीन स्वरूपों में देवता विराजते हैं। रूप भगवान नटराज के रूप में उपस्तित मानव रूपी देवता, जिन्हें सकल थिरुमेनी कहा जाता है। अर्ध रूप चंद्र मोले स्वरर के स्फटिक लिंग के रूप में अर्ध मानव रूपी देता जिन्हें सकल निश्कला थिरुमेनी कहा जाता है। अर्ध का नाम तिरुवसाकम अत्वा पवित्र उच्चारण है जिसके अधिकांश भाग का पार्ट चिदम बरम में किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि मनी का विसागर को चिदम बरम में आध्यात्मि ज्यान की प्राप्ति हुई थी। प्रतम तीन संत्यों की कृतियां मंदिर में ताड़ पत्रों पर पांडू लिपी के रूप में अंकित कर ली गई थी। और चोल राजा अरुन महुजी वर्मन द्वारा पुना प्राप्त की गई थी। बंदिर में कुन नौ ध्वार हैं जिन में से चार पर उचे पगुडा या गोपुरम बने हुए हैं। प्रते कोपुरम में पूर्व, दक्षिन, पश्चिम और उत्तर की ओर साथ स्तर हैं। पूर्व ये पगोडा में भारती निर्त शैली भरत नाट्यम की संपून 108 मुद्राएं अंकित हैं। मंदिर में पांच सभाय हैं। चित्त सभाई, पवित्र गर्व ग्रह हैं जहां भगवान नट्राज और उनकी सहचरी देवी शिवागमा सुन्री रहती हैं। कनक सभाई, ये चित्त सभाई के ठीक सामने हैं, जहां से दैनिक संसकार संपादित किये जाते हैं। राजा सभाई या एक हजार स्तंभो वाला हॉल, जो हजार खंभो से योक्त, कमल या सहस्त्राम नामत योगित चक्र का कतीक है। इस चक्र को एक हजार पंखुणियों वाले कमल के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि सहस्त्र चक्र पर ध्यान वेगाने से परमसत्ता से मिनन की अवस्था को प्राप्त किया जा सकता है। और ये योगिक क्रियाओं का सरबोच बिंदु माना जाता है। देव सबही जहाँ पंच मूद्या विराजमान है। इन पंच देवताओं के नाम हैं भगवान गनेश, विग्न हर्ता, भगवान सोमासकंद, एक रूप जिसे भगवान अपनी आभा और सहचरी के साथ बैठी हुई मुद्रा में है। भगवान की सहचरी सिवननदा नायकी, भगवान मुरुगा और भगवान चंडी के स्वरव, भगवान की भकतों के प्रमुक। नेत्य सबही या नाट्टे सबही ये मंदित द्वजा के खंबे के दक्षिन की ओर है जहां माननेता के अनुसार भगवान ने देवी काली के साथ नर्ति किया था भगवान शेव की आनंद तांडव मुद्रा एक अत्यंत प्रसिद्ध मुद्रा है जिसे संसार में अनेक लोगों ने यहां तक की अन्य धर्म को मानने वालों ने भी मानिता दी है ये प्रह्मान ये निर्ति मुद्रा हमें ये बताती है कि एक भरतनाट्य मुद्तक या निर्तिकी को केस प्रकार से निर्ति करना चाहिए नटराज के पंजों के नीचे वाला राक्षस इस बात का प्रतीक है कि अज्यांता उनके चर्णों के नीचे है उनके हाथ में उपस्दित अगनी यानि नश्ट करने की शक्ती इस बात की प्रतीक है कि वो बुराई को नश्ट करने वाले हैं उनका उठाया हुआ हाथ इस बात का प्रतीक है कि वे ही समस्त जीवों की उद्धारक है उनके पीछे इस्तित चक्र ब्रह्मान का प्रतीक है उनके हाथ में सुशोविट डमरू जीवन की उत्पत्ति को दर्शाता है ये सब वे प्रमुक वस्तुएं हैं जिने नटराश की मूर्ती और ब्रह्मानिय नित्यमुद्रा चित्रित करते हैं और सुधाही हमारे मन को इस मंदिर की ओर आकर्शित करते हैं अखर्व सर्व मंग लाग लाख दंब मंचरित्त अफ्रवाह माधुरी रिजंब नाम धूब तंब मारंत कंपूरंत कंधवांत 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 कं